अगर आप लोगों ने भी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए आरे वारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे और एक और चीज आप मुझे प्लीज बता हुआ है कि हिंदु हिंदु में यह माना जाता है कि बली देना पाफ है बली नहीं देनी चाहिए जानवरों की और वहीं on the other hand मुस्लिम कम्यूनिटी एसी हो जिसमें बली दी जाती है इवन जब एद आती है तो हर मुस्लिम के लिए यह मेंटेटरी होता है कि वह बली दे तो इसके पीछे क्या लोजिक है और क्यों ऐसा माना जाता है कि बली नहीं देनी चाहिए तो आज ही जो हमारी वीडियो है वह द कि बली देना हराम क्यों नहीं है तो फूट करें और देखते हैं उनका क्या के नहें इस टॉपिक यह अपर मेरी तरफ से पहले तो आपके प्रश्णों के उत्तर दे ओं माइक दे दुआ पहला प्रशन आपका क्या था बली क्यों देते हैं बली राजा भरत की जो जड़ भरत हुए थे तो देवी ने उनकी बली सुईकार नहीं किई राजा प्राचिन वहर भी एक हुए हैं जो बहुत बली देते थे देवरिशी नारद ने उनको समझाया ये सब करना अनुचित है पसु बली जीव की बली नहीं देनी चाहिए लेकिन कुछ लोग इस बात को मानते नहीं हैं और अपने स्वार्थ की सिद्धी के लिए बली दे सब्सक्राइब दूपिते हैं आप याद रखिए बात को कि भगवान कोई भी देवी देवता किसी को मार के प्रशन नहीं हो सकता कोई भी देवता एक जगे पर एक आज जगे पर कोई अर्थ ऐसा आता है कि नहीं बली अनिवार है तो वहां हमारे आचारेगंड अब ऐसा बताते हैं कि अगर बली देनी कंबल सरी है तो वो जो नारियल आता है उस पर उसकी आकरती बनाकर उसकी बली देनी चाहिए किसी जीव की बली नहीं देनी चाहिए क्योंकि जीव की बली देने से भगवान और कोई देवी देवता प्रसंद नहीं हो सकता पहला अंसर तो इसकी बली वो नरपसु पसुओं की बली देता था वो तो शुरुवाद तो बहुत पहले से कोई अभी कोई नई शुरुवाद हम लोग नहीं कर रहे हैं नहीं लिए कल्योगों में तो बरजित बहुत सारी चीज़ें बरजित हैं कल्योगों में लेकिन लोग नहीं मानते हैं उस चीज़ों को कल्योगों में तो बहुत सारी चीज़ बरजित हैं ऐसे ऐसे चीज़ बरजित हैं कि आप सोच नहीं सकते लेकिन क्योंकि स्वार्थ की सिद्धी के लिए विक्ती मानता नहीं तो मैं अपने लोगों से जो आप जैसे युवा लोग मुझे फॉलो करते हैं उनसे एक कोई बात कहूंगा आपको बली देने की कोई आविशक्ता नहीं आप दिल से हाथ जोड़ के भी प्रार्थना करेंगे ठाकुर जी से तो आपकी प्रार्थना भगवान स्विकार कर लें कि दूश्रा प्रश्णता पूर्ण ब्रह्म कोई बन सकता है देखिए एं में किसी को परिशान करना या किसी की हत्या करना मनें गलत कहा गया है यह मजभ इसकी इजाज़त नहीं देता और जहां तक इसलाम से मेरा तालूक है और इसलाम की मुझे जो तालीम है और जानकारी इसलाम कहीं भी किसी भी सूरत में बेगुनाह को कतल करने की अजाज़त नहीं देता अगर आप मेरे सवाल का बखुभी और मेरे जहन में जचने वाला सवाल है यह जबाब दे दें तो मैं भी आपका मुरीद बन जाओंगा यूँ तो मुरिद हुई लेकिन फिर मुरिद बन जाओगा कि इंसानों को सबसे उंची स्रेडी में रखा गया है जहां तक मैं जानता हूँ और मैं जब करीब अपने कई मुसल्मान इंटिलेक्शल्स दोस्तों से सवाल करता हूँ कि सब कुछ मिलता है मगर आप बली क्यों देते हैं आप वद क्यों करते हैं तो उन्होंने कहा कि यह चीज़े बुसल्मानों को इस्तेमाल के लिए दी गई है मैं इस पे क्लिरिफिकेसन चाहूँगा डॉक्टर साब का आपका क्लिरिफिकेसन चाहूँगा मैं इस सवाल का जवाब चाहूँगा आपसे वालेकुमस्सलाम बैसाफ आपके सलामती हो पैसमे सवाल क्या है कि वो पीच टीवी माशाला काफी वक्से देख रहे और वो कहते हैं कि हर मख़ब में कहा गया है कि कतल करना इनसान की जान लेना गलत ए हराम है हिंदु मख़ब में कहा गया है और इसलाम में भी जैसे उनकी जान कारी सही है कि बेगुन अगा गतल करना हराम है वो ये पूछते हैं कि बली का तक सही है बली का मतलब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ मतलब जैसे हम लोग कुर्बानी के टाइम में मेरा यही सवाल है, जाती सवाल यही है अगर इस सवाल का जवाब देंगे तो मैं तो आपका मुरीद हूँ लेकिन फिर से और पक्का मुरीद बन जाओंगा, भैसाब ने का कि आप लोग कुर्बानी क्यों देते हैं और यह कुर्बानी का जो सवाल है कि हम इद्व ζ़ा, बक्रीद में कुर्बानी क्यों देते हैं कुरान में छिन्द आणा दाना फर्माते है सुरह हج में षौर नम्बर 22 में कि नाई गोश, नाई खून अल्ला को जाता है अल्ला को ना खून की दर्वत ना गोश्च की दर्वत एक कुर्बानी के वक्त अल्ला को खून ने जाता है ना गोश्च जाता है लेकिन तक्वा आपकी पायटी आपकी परेजगारी अल्ला को पसंद है आप अगर देखेंगे के इदू जुहा के बा बोद्दाम थी और capacitरमानी इनसलों की बोद्दाम थी और हिंदुस्तान में आम है आज बी आज मिदुस्तान privately अंद click कई गर मज़ाहिब में लड़कियों की खुर्बानी दिया थी बच्चों की वली दिया है कि आप छोटे बच्चे कर到 कि और अड़टिक खुश हो जाएंगे कई जगा अलम्दल्ला मुसल्मान में नहीं है तो उस वक्त इबायमिरसलाम को आला ने पूछा कि आपको सबसे ज्यादा अजीज इस दुनिया में क्या चीज़ है तो उन्हें कहा कि मेरा बेटा तो उन्हें ने पूछा कि आप अपने बेटे की कुर्मान ने दे सकते अपने पैगंबर इबायमिरसलाम से बेटे कुर्मान दे सकते तो वो चौक गए और अल्ला के पैगंबर थे उन्होंने ना के बेटे से का बेटे ने का बेशक अल्ला के लिए आप मेरे कुर्मान दे सकत हैं अपने पत्पे पत्पटी मानना जैसा अल्ल्हसाTAL फर्माते इस दुनिया में अल्ल्ह ताल्हसा हमारां इंत기 Anal मैंता इंतot वाहर पास्जाता है एक भेटे के गुर्बानी देने शीप की गुर्बानी हो जाती है तो उस चीज़ को याद रखने के लिए आज भी मुसल्मान आज भी मुसल्मान बखरीद के टाम पे इद्जुखा के वक्त जानवर की गुर्बानी देते हैं ये याद दिलाने के लिए हमें क्योंकि ये आखरीप गुर्मान अस के बात मानते लेकिन अगर मैं सोचू दिमाग से क्यों तो ये सोचता हूँ कि भी हमें याद दिलाने के लिए क्या अल्ला को इन्सान की गुर्बानी की जरुट नहीं इन्सान के जान के लिएने की जरुट नहीं तो जो आज दुनिया भर में आज भी हो रहा है कि बच्चों को कतल किया जा रहा है आरदों को कतल किया जा रहा है बली पे चड़ाया जा रहा है ये बिल्कुल गलत है और दोनों में आप देखेंगे फरक अगर कोई दूसरे मजभ में हिंदू मजभ लो या दिगर मख़भ लो अगर कोई जानवर की बली चड़ा जाती है तो उदर ही रख दिया जाता है और अक्सर वो फुजूर हो जाता है ओसकता है कभी कोई चुपके से आके खाले इसलाम में जब कुर्बानी दी जाती है इस दुज़ा की टाइम पे सबसे पहले जो मैं किया रहा हूँ कि मेरी मंतिक यह समझ सकती है कि हमें ये याद दिला रहे कि इन्सानों की बली चलाना हराम है और जब हम याद दिलाते हैं जब बकरा काटते हैं या जो भी काटते हैं जानवर इस वक्त जब हम काटते हैं, हम अल्ला का नाम लेके काटते हैं और जो भी जानवर की कुर्बानी देते हैं, उसके तीन हिस्ते कर सकते हैं एक हिस्सा हम खुद रख सकते हैं, खुद के इस्तिमाल में ला सकते हैं एक ती इससा, दूसरा हिस्सा, हमें हमार रिष्तिदार में बाक्ताना चाहे, और तीसरा हिस्सा, गरीबों में बाक्ताना चाहे, जो कुर्बानी दे रहे हम जानवर का इस्तिमाल कर रहे हैं। जानवर खाना अलाओ ये कहने हैं वो एक अलग बह्त है जिसके उपर आप पूचे तो जवाब अलग है कि जानवर खाना सभी है क्या गलत है वो एक अलग डिबेट है जो अभी ने अगर आप पूछना चाये तो अगला सवाल पूछ सकते हैं एक तीसा इस हम इस्तिमाल करें जैसी हिसा हम दोस्तों में बाट रहे हैं हमारे रिश्तार में और तीसरा हिसा हम गरीबों में बाटते हैं तो इनमें गरीबों का फाइदा हो रहा है ना फूदूर खर्ची हो रही है और याद दिलाए जाता है कि इनसानों का गतल करना खलत है तो ये अच्छी चीज़ है हमें याद दिलाया जाता है और प्रेजर मिझी वे लिखा है सुरे माहिदा सुरह 5 आईट नमर 1 में और सुरह 9 सुरह 9 आईट नमर 16 आईट नमर 5 में कि जो जानवर आपके लिए हलाले हो खाथ सकते जो झाव पाई है खरी हो जानवर मत खाओ जो आपके लहराम है जो हलाल है वो खा सकते तो ये खाने के लिए हमाले खुराख है तुम कुर्बानी के वक्त ना कुछ जाया कर रहे ना पैसे की बर्बादी कर रहे हमें याद दिलाए जाता है क्या ना खुदा को गोश जाता है ना खुदा को खुन जाता है खुदा को तक तो इसमें क्या गलत है बनित्बत दूसरे मजाइब में आप देखेंगे इसमें नुकसान ही नुकसान है इन्सान का गतल हो रहा है और जानवर को भी अगर बली चड़ाए जाती है तो फूदूर खर्चे होती है मनित्बत इसलाम में बकरीद के अंदर फाइदा ये फाइदा है खुब दंस तक विश्चान है बहुत खुब आपने ये बहुत अच्छा अच्छा फरमाया मैं आपके जवाबब से काफी संतुश्ट हूं और जाते जाते एक आखरी सवाल करना चाहूँगा स्वींसा को इसलाम किस नजरिए से देखता है अहिंसा को इसलाम किस नजरिय इसलाम के मानी है कि शान्ती हासल करना अपनी खौईश अल्ला का जो पेगाम है उसके मताबिक अपनी जिन्दगी बसर करना और अमन हासल करना उसे कहते है इसलाम हिमसा आम तोर पे हराम में लेकिन अगर मिसाल के तोर पे हम देखते है हर देश में कानूने कानूने का चोरी मत करो किसका कतल मत करो लेकिन कानून के इलावा पुलीस भी है कि अगर कोई कानून को फॉलो नहीं करता है कोई चोरी करेंगा तो पुलीस उस वक जबरदस्टी कर सकती है पुलीस फोस का इस्तिमाल कर सकती है पुलीस कभी कभी हत्यार का इस्तिमाल करती है अमन और शांती बरकरा रखने के लिए देश में उसी तरीके से इसलाम में हिमसा आम तोर पे हराम है लेकिन हर इनसान शांती नहीं चाहता है कुछ इनसान जो अशांती चाहते है और जो अल्ला का फर्मान पे अमल नहीं करते और शांती को भश करना चाहते उस वक्त इसलाम इजाज़त देता है कि आखरी मरहले पे आप हिमसा का इस्तिमाल कर सकते शांती लाने के लिए हमसा का इस्तिमाल कर सकते शांती लाने के लिए खुद के फाइदे के लिए ने इसी लिए आम तोर पे जितने भी आपने देखे हुएंगे जो जंग अक्सर वो था सर्फ डिफेंस में अगर कोई चोर मेरे घर में घुस्ता है और मेरे बेटी से बत्तमी मैं का कोगा माङ हमसा में मानता हूं, मैं हाथ में लगांगा ? बाई छुड़्याने पेना होगी cache मुसल्मान हूं लेकि छुड़्याने पेना हूं आपके घर में कोई चोर गुइना हूं और आपके बेटी से बत्तमी में दि माग होगा रहा है ? नहां के लिए ने, दूसरे को तकली पोचाने के लिए गलत है, दूसरे का मार हरब करने के लिए हराम है, लेकिन खुटके बचाओ के लिए, या अमन हासिल करने के लिए, इमसा का इस्तिमाल किया जा सकता है, लेकिन असल में इसलाम आता है, लवस सलाम से, जिसके मानिया सलाम पोचे हैं बहुत खुब बहुत अच्छा लगा आपको सुनके फिर वे एक बार मैं अप तहे दिल से आपका सुक्रियादा करना चाहूँगा अपने अंदर की आवाज है कि इंसानों की खिद्मत करो इंसानों की इज़त करो और भटके हुए को रहा दिखाओ मेरा भी यही है और मैं किसी इंसान में हिंदू हो चाहें मुसल्मान मैं इस खुले मन से आगास करता हूँ मैं किसी से भी भेद भाव नाज तक किया है ना कभी जिन्दगी में करूँगा मेरे लिए इनसान जो पैदा किया है वो उपर वाले ने वो सभी एक है और यह चाह गरेंगे आपने फरमाया कि इनसान की खिद्मत करना चाहिए मैं इस बहस में नहीं पढ़ना चाहता लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि हमारा खुदा एक है और एक ही ताकत है जो पूरे सभी संसार को पूरे इन्वर्स को पूरे बात तो बहुत कहने की है लेकिन ये समय और वक्त का तकाजा है बिल्क समय का तकादा होने के वज़े से मैं आखरी चीज कहूंगा आपसे भाई साब कि आपने पीस टीव पेसने तक्रीश सुने आप कहते हैं कि भगवान एक मुष्प में मानता हूं लेकिन यही भगवान ने चाहे बाइबल में हो चाहे वेद में हो चाहे कुरान में हो सारी धार में किताबों में कहा गया है कि आखरी आने वाले पेगंबर मुष्प सल्लाव सल्म में और उसमें मानना चाहे तो मेरे आपसे ये दर्खास थे कि आप इतने अच्छे इंसान है माशाला एक आखरी मेरी खौईश है कि आप इंशाला इस पर तहकी करो और ये जब आप एक भगवान में मानते है दूसरे इंसानों को तकलीफ नहीं देना चाहते तो भगवान ये भी कहते कि आखरी पेगंबर कोन है उस पर तहकी करो इंशाला आप मुकमल अच्छे इंसान बनेंगे तो अगेन बहुत ये अच्छा वीडियो और जैसे कि हमें पता है कि हिंदु धरम में भी पहले बली दी जाती थी लेकिन टाइम के साथ साथ में आके अब क्या हो गया कि बली देनी बहुत कम हो गई है और कई जगा दो देते नहीं ये विशुश किया जाता है कि उस भगवान को बली क्यों देनी वो कोण सा भगवान है जो की बली बगेरा से या किसी बेजवान जानवर की मोत से खुश हो जाएगा तो इसलिए वह अब जो बली देने वाला system है बहुत कम हो गया है लेकिन अभी वी जो देवी काली है उसके सामने कई जगा पे बली दी जाती है और जो मुस्लिम से उनमें अभी भी बली देना कॉंटिनू है और जो बली देने के बाद में जो गोश होता है वो सिफ अपने घर पे नहीं रखते वो सब जगां डिस्टिबूट भी करते अपने नेवर हुड में भी देते हैं और जो गरीब लोग हैं उनको भी बांटा जात मदद कर दो उनको खाने के लिए दे दो तो वह सबसे ज्यादा बड़ा दान माना जाता है मतब ऐसा कहते हैं और मैं भी खुद मानती हूं कि अगर आपको किसी बहुत बड़ा मंदिर हैं यहां पर ओलरी लाखों लोग गोल्ड भी डोनेट कर रहे हैं चड़ावा भी स्टाल लेकिन टायम के साथ साथ भी बढंद हो गई है यां बहुत ही कम हो गई है लेकिन मुसलिम में मैं अभी वी बल्ली दी जाती है तो ही स्टाक्र से ही चला आ रहा है और बीच में आगर एगर कोई JAMES हो जाते हैं तो तो शूसके वेजह के नहीं चहिए कि हम तो कभी करत झाल झाल